Hello friends, आज morning गोरी है, तो morning इसे बच्चे पुच्छ, देखता। 5.46 अबध्रिनाथ जा रहे हैं Hello friends, आज morning गोरी है, तो morning के 5.46 पुच्छे हैं तो अब ही हमें जितने जल्दे हो सके उती जल्दी बद्रिनाच निकलने कभी आज हम बद्रिनाच जा रहे तो फिर सेले हम अपनी गाड़ी का चैक अप कर लें पूँ जब काम है तो हम कुरेन दालते और इंजिनार चैक करते चला कर लेक सेले जाल ऑाज हम बत्यू कर जडते एै करके लोने करेख लूँ कर दोँगे पादेर सेप्रेख डेजिए एक प्रूँ कि अग्षायर कर जाड़ी जायो व कर देख्णे। प्रेंड्स हम आगे हैं देव प्रयाग बदरीनाथ के रस्ते में तो यह आपको ग्रीन कलर की नदी दिख रही है यह बगीरती और थोड़ी मतमैली सी है वो है अलकनंदा अब यहीं से बगीरती और अलक नंदा का संगम होता है देव प्रियाग में और कहलाई जाती है गंगा मैया रिशिकेज हरीदवार यही नदी जाती है और उसको बोलते हैं गंगा मैया जय गंगा मैया आपको कैसा लग रहा है यहां पर आप लगता है फर्स टाइम आई है कैसा लग रहा है आपको कैसा आप को पता है इस जगा के बारे में कुछ नहीं पता है आपको पता है शुब जादा पता है इस बतारे वह गे को हुआ है, शैनलों बहुता है श्यालों, शैनलों कि भीस दो आपने में लेंगी देखेगे, समय कह बाह्या है कॉर्ठों बाद काना, कॉर्ठों पात काना तो हम रदप्रयाग पहुचने वाले हैं यहां पर लैंड स्लाइड की वज़ा से जाम लगा है और प्रशासन ने एक एक करके गाडियां निकालने की कोशिश कर रहे हूँ अभी सामने वाली की तरफ से लोने ट्रैफिक खोला है हम दिजार कर रहे हैं अब तकरीबन देहों किता टाइम लगता है अभी हमें भी नहीं अन्दा जाएं इधर की साइड अलग नंदा नदी है हमारे और इस तरफ बड़े-बड़े पहाड यहां पर खुदा ही और लैंड अबजब किया होगा तो भगी रथी का रंग अलग है अलग नंदा का अलग देव परियाग में यह मिलती है और बन जाती है गंगा मुई यहां देखिए कितना खुबसूरत नहीं जा रहा है यह देखिए हम चाय पीने के लिए रुखे हैं ट्राफिक बहुत है प्लस रोड कंडिशन्स ता आगको पता ही है काम चली रहा है अभी और हमेशा लैंड इसलाइड होता रहता है चाइब कर रेक यह एक चाह पी रहे है हमारा बेवी ओधि खुश है बहुत हमारे बच्चे ॉच्च भी खुश है तो हम भी खुश है मिलते हैं फिर आगे टाय भी रहे हैं पुसो फ्रेस कमाची के नहाँ बत्तोरी जोली है 89-80 के सिर्षी नहाँ जोली है जो आपे अगे जोली हो अगर ओड़ब आपो रहकिया आगे मजेसी ही यह क्याँ जाटिए क्याँ भाजी क्याँ जाटिए तो साहब हम पहुंच गए हैं जोशिमट से पहले और समय हो गया है पांच बच के चब्विस मियुट जाम लग रखा है अब रोड की कंडिशन्स खराब है और दोने तरफ से जाम लगा है पुलिस ने गेट सिस्टम लागू किया है कि एक टाइम पर एक ही गाड़ी निकल सकत आप तकरीब लगा तक्रीबान आधा कंटा हो गया यहां पे बैट कर रहे हैं बादल गड़ आ रहे हैं अगर आप शुन पा रहे हैं तो और मौसम देखे ज़रा मौसम बारिश हो रही हैं जो बहुत अगे इन्टिजार करना पड़ेगा बताते हैं आपको तो दोस्तो हम पहुंच चुके हैं बद्रीनाथ धाम कल्यूक का वैकुन धाम जिसे कहा जाता है उत्राखंड डिस्टिक चमोली यहां पर ठंड बहुत है तो आपसे निवेदन है अगर आएं तो गरम कपने लेके आएं तो आज 2 अक्टूबर सन 2022 बद्रीनाथ की सुबह बद्री विशाल के वैकुंड धाम जो कल्यूक का वैकुंड धाम भी कलाया जाता है हम उठें और सुबह उठते ही यहां का जो नजारा है ना अगर आप देखेंगे तो आप भी अभी भूत हो जाएंगे देखिए बरफ से लजेवे पहाड सामने और यहां ठंड तो बहुत जाता है तो आप आएं कभी भी तो आपसे निमेदन हैं गरम कपड़े हमेशा साथ ले करके आएं यह देखिए चारों तरफ बरफ के पहाड मास्टर प्लान के साब से काम चल रहा है कुछ सालों में हो सकता है यहां पे अधिक मात्र में मिलते हैं अब हम त्यार होएंगे नहाएंगे दोएंगे फिर बद्री विशाल के दर्शन के लिए जाएंगे आपको रिपोर्ट देते रहेंगे धन्यवाद आपे बरा फुर गए आप उत गए हैं तो इधर प्ली ओर दियो अर गलशी पाने उधर दखो इधर उधर उधर तर बराव मेरे टोपे वेटीची जगाना है क्लेड रहे हम दोशाओ वाल मंदर दंगे पर गरम कोड़ में आइगे रहा के ज़ लगरी कुछे वरे से लिता है झाल याइस